नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम chanchal vaishnav है और मैं छत्तीसगढ़ राजनांदगांव जिले की रहने वाली हूँ। दोस्तों, मैं GALWAY कंपनी की डिस्ट्रीब्यूटर हूँ और मेरा यूट्यूब चैनल chanchal vaishnav जो चैनल है उसमें आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, मैं कुछ समय पहले हमारे किसान भाई हैं जो कि जशपुर जिला के रहने वाले हैं, उनको मैं आ, कुछ टाइम पहले GC POWER के आ, हमारे जो GALWAY किस्म का खाद आता है उनके बारे में बताई थी, तो उन्होंने यूज किया और उनके आलू के फसल को देखने आए हैं हम लोग। तो अभी देखते हैं इनका रिजल्ट कैसा है। तो चलिए भैया, लाइए यहाँ पास।
जी।
चलिए देखते हैं दोस्तों, ये हमारे किसान भैया है जो इसको उखाड़ रहे हैं। देखिए,
हटाना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा मिट्टी।
ये देखिए दोस्तों, आलू
टमाटर भी उसी का है, बोलना चाहिए। सब है।
बहुत अच्छा आलू हुआ है। ये देखिए दोस्तों, ये आलू का खेती बहुत ही शानदार तरीके से इन्होंने इसका उत्पादन और इसका रिजल्ट लिए हुए हैं। तो एक बार हम किसान चाचा से मिलते हैं, कैसा लग रहा है इनको आलू की खेती में। तो नमस्कार भैया, आ, ये आपने आलू कब लगाए?
नमस्ते, राम राम। आलू लगाया था नवंबर माह में।
अच्छा, नवंबर में, नवंबर 2022 में।
हाँ, ला, नवंबर लास्ट में।
हाँ, नवंबर 2022 में।
हाँ, बाईस में।
अच्छा, तो ये इसमें आपका क्या उत्पादन है, क्या रिजल्ट है और क्या क्या यूज किए हैं इसमें आप?
इसमें सीधा जैविक खाद यूज किया हूँ और कुछ नहीं, और गोबर खाद दोनों को मिक्स करके लगाया हूँ।
अच्छा, मतलब सिर्फ जी, जो हमारे GALWAY कृषि का जैविक खाद में कौन सा वाला?
जो बाल्टी का आता है।
हो GC power.
अच्छा GC power ठीक।
हो GC power को यूज़ किया हूँ।
हाँ हाँ।
और मतलब इसमें GC power लगाया हूँ और गोबर वाला खाद।
जी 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 जी।
दोनों पैरा वाला सड़ा हुआ उसी को लगाया हूँ।
हम्म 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 हम्म।
और जो भी किया हूँ ये देख देख रहे हैं टमाटर हुआ।
ये टमाटर का है।
टमाटर करेला क,
इधर ये टमाटर भी बहुत अच्छा फूल आया हुआ है।
हाँ करेला हुआ फल भी लग रहा है।
देखिए अभी से इसका शानदार फल भी लग रहा है।
हाँ
और ये देखिए इसका तो इस तरीके से इनका फ़सल हुआ है और ये पूरा आलू है।
हाँ। ये पूरा आलू है उखाड़ने के कगार में है अब।
अब ये उखाड़ने के लिए हो गया है ना पूरा? तो आलू में थोड़ा सा बताइए आपको रिज़ल्ट कैसा लगा आलू का?
आलू का रिज़ल्ट तो मेरे को बढ़िया लगा और मतलब का है फ़सल भी ठीक ठाक हुआ है और इस ये आलू नहीं सड़ेगा लंबा समय तक टिकेगा ये आलू।
जी। हाँ हाँ। जी। जी जी बिल्कुल।
हो सड़ नहीं सड़ेगा मैं जान रहा हूँ आलू लंबा समय तक टिकेगा।
हम्म हम्म।
और इधर लहसुन प्याज भी लगा रहा हूँ इसी इसी पावर में जैविक खाद से मतलब कर रहा हूँ।
जी। पूरा जैविक खाद से ही खेती कर रहे हैं मतलब आप। ठीक। तो ये पूरे तरीके से आप जैविक खाद से ही खेती कर रहे हैं।
हाँ हाँ।
तो इसका रिज़ल्ट आपके हिसाब से बहुत बढ़िया है।
बहुत ठीक है सौ परसेंट ठीक है।
अच्छा ठीक।
हाँ।
एक बार आलू को पकड़िए।
ये है आलू लगाया था। मतलब ज़्यादा नहीं दो मतलब एक क्विंटल लगाया हूँ आलू।
अच्छा एक क्विंटल आलू लगाए हैं आप पूरा में?
हाँ वही जितना दिख रहा है उतना एक क्विंटल है।
अच्छा तो अभी तक आपने कितना मतलब उत्पादन ले लिए हैं?
हाँ दो बोरी। अभी मतलब ए, ए, मतलब ज़्यादा नहीं हो एक पट्टी को उखाड़ा था तीन कट्टा हुआ है।
हम्म तीन कट्टा हुआ है एक पट्टी को।
हाँ हाँ।
मतलब एक पट्टी का मतलब होता है पूरा एक लाइन ये।
एक लाइन वहाँ से यहाँ तक।
ये पूरा एक लाइन को बोलते हैं एक पट्टी।
हाँ और उधर प्याज लगाया था उसमें तीन कट्टा हुआ है।
अच्छा तो एक पट्टी मतलब इसमें कितना लाइन होता होगा ये?
ये वो पच्चीस छब्बीस लाइन होगा।
एक पच्चीस छब्बीस लाइन तो इसमें आपका तीन कट्टा आलू निकला।
हाँ हाँ।
मतलब इसका उत्पादन पिछले साल से कैसा है?
ज़्यादा है पिछले साल तो ज़ीरो था जी कुछ।
अच्छा पिछले।